हेलो फ्रेंज आयर्वेति जयाने में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ एक बहुत असार्दर आयर्वेतिक मेडिसीन पतन जली सतावर चुर्णगा इसके फाइजे क्या क्या है किन किन रोगों में इसके इस्तमाल किया जाता है इसका प्राइस क इतना है और इसको कैसे सेवन करने चाहिए यह सारे जानकार इस वीडियों आप लोगों मिल जाएगा तो दोस्तो इस वीडियो का आप सुरू से अंतक जरू देखिए और पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिएगा आपका एक लाइक मुझे बहुत सारा मोटिवेशन देता आए दूसरे वीडियों बनाने के लिए दोस्तो शातावार चुर्ण शातावरी नाम के एक जरी बुटी के जड़ से बनाया जाता है जो पुराएं दिनों से ही सारी दूरबलत्या को दूर करने के लिए बोडी स्टेंट और स्ट्रेमिना को बढ़ाने के लिए और बहुत स दोस्तो इसके डोजेस और इंडिकेशन भी यहां पर मेंशन किये गये हैं आप यहां पर देख सकते हैं इसके इंडिकेशन से यूस्फुल इन जेनरल डेबिलिटी और इसके यूजे से वान टेबल स्पूल फूल यानि फाइब ग्राम टॉइस डेली विट वाम मिल्क और इस डिरेक्टेट वाइब फिजिशियन और यहां पर एक चेताव ने भी दी गई है डूनट बार्सेश दिस पेक इफाउंड शील इस ब्रोकेन यानि इसका सील खुला है तो इसको खेड़ना नहीं चाहिए दोस्तो इसमें क्या का जड़ीबुटी डाला गया है यह देखा इस पेक को खाईतना नहीं चाहिए क्योंकि यह सिल नहीं होने से सतवा चुलना डेमेज हो जालता है सतवा चुलना देखने में कुछ इस तरह का पावडर होता है देखिए यह आप देख सकते कुछ इस तरह का वाइट पावडर मिलता है सतवा चुलना का यह मेल और फिमेल के सबी तरह के hormones को balance करता है और female reproductive organs के health के लिए भी काफी beneficial माना चाता है वजन बढ़ाने के लिए सतवार चुना बहुती कारगर oswinदी है जो लोग ज्यादा बब बढ़ाना चाहते हैं उन लोग के लिए सदवार चुना एक बहुती कारगर आयरंवेदिक मेटिसन dzisiaj सतवार चुर्णा को दूद के साथ सेवन कहने से वजन बहुत तेजी से बढ़ता है दोस्तों सतवार चुर्णा साहरीक दूरब्रता को दूर करता है और बोडी स्टेन इस्तिमिन और इम्मुनिटी पावर को भी बूश्ट करता है जो लोग जीम जाते हैं और बोडी बूइल करते हैं उन लोग के लिए भी सतवार चुर्णा बहुत ही लापकार होता है प्रेग्नेंसी के वक्त सतवार चुर्णा को सेवन करने से मा और बच्चे दोनों के लिए बहुत ही फाइदिमन होता है ये बच्चे की विकास के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है ये सतवा चूर्णा लिवकोरिया रोग में भी बहुत ही फाइदेवन माना जाता है इसके आलाव अभी सतवा चूर्णा ब्लाट को प्यूरूफय करता है भूग को पढ़ाता है इनफर्टिल्टी जैसे समस्य आपको दूर करता है और 10 पेचीस डायर्य जैसे रोग में भी बहुत कारगर माना दाता है दोस्तों आई आप जान देर सतवाचुना के सेवन बीधी के बारे में दोस्तों 5 ग्रम सतवाचुना यानि एक चम्मा सतवाचुना को दिन में दो बार दूद के साथ या पानी के साला करके भी ले सकते हैं इसको हमेशा भोजन के बाद ही सेवन करना चाहिए इससे ज्यादा फाइदा मिलता है तो दूस्तों अगरे आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे स्बस्क्राइब कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडिय